वेलोफेंट कैसे हैं आप दोस्तों आज मैं आपको पताने हूं कैसे आप अपने Samsung Galaxy में जो एप आप आइकन होता है या बोल सकते एप शेप होता है उसको कैसे चेंज कर पाएंगे या फिर उसका कलर को कैसे चेंज कर पाएंगे तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चलों को जब दोस्तों आप इसको डॉनलोड नहीं करा है ऄड-टो रूट कर लेक्यों से अपने किया है और मृइन कर लेना है यहां करi तो आइकन वाला औप्चन आपको क्लिक करने purely स्कूड करेंगे तो आपको ऐसा यहां पर इंटरफेस देखका यहां पर आपको करना है जो Aikon Pack लिखे हैं सबसे उपर आपको दिख रहोगा आपको उस पर क्लिक कर लेना है Aikon Pack पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर ले जाएगा सबसे उपर वाले यह सुरूम में मिलेगा आपको Samsung के icon packs मिलेंगे और नीचे third party जो कि आपने Google Play Store से डाउनलोड करेंगे वो आपको नीचे मिलेंगे तो आपको यहाँ पर latest डाउनलोड करना है यहाँ प्लस पे क्लिक करेंगे प्लस पे क्लिक करने किया तो आपको Galaxy Theme पे ले जाएगा तो मैं यहाँ पर कुछ फ्री डाउनलोड कर लेता हूं तो इसमें से आपको जो भी डाउनलोड करना है कुछ पेसे वाले और कुछ फ्री वाले हैं जो भी मैं कुछ फ्री वाले आपको डाउनलोड करके दिखा रहा हूं आपको डाउंलोड पर ऑपशन पर क्लिक करती है आप यहां पर बहुत सरब डाउंलोड कर सकते हैं उसमें कोई इसुम्हें के आपकर देख किया आपको डिखा देगा सब्सक्राइब तो आप यहां से जो भी में दाउनोड करेंगे सब को यहां पर मिल जाएंगे कुझ करना है क्लिक करने खाए से पर दिखा देगा फॉर्मेट अआको कैसे दिखने वाल और उसको आपको अपलाई पर क्लिक कर देना है और यहां पर इसको नाम देना है जो भी कुछ भी नाम देना हो तो आप इसको नाम दे सकते हैं ताकि आप इसको फाइंड कर सकें और वह इंस्टॉलिंग में चले जाएगा आप देख रहे होंगे नीचे इंस्टॉलिंग के प्रोसेस चलेगी थोड़ी लंबी प्रोसर से जो सकता है दो-चार मिनित लग जाए तो इसको आप continue होने दीजिएगा इस्टाला होने के आपको यहां पर ऐसा मिलेगा यह आपको दिख जाएगा सारे पैक पे एक्टिवेट हो चुगा है पैक पे एक्टिवेट हो चुगा आपको दिख रहे होंगे जैसे कि गैलरी का आइकन चेंज हो गया कि कुछ कैमरे के आइकन चेंज हो गया इंटरनेट ब्राउजर के आइकन चेंज हो गया तो सारे सारे आ पर अबक्र आपको आपको डाउड करने तो आपकी नेटकेस्ट आपस अपर मिल जाएगा कि डाउड हो छुका है अपको दिखाएगा कि कैसे यह app icon देखने वाले है going, उस यह theme के अंदर और आपको simply उसको जैसे यह दिख रहे हैं कि ऐसे यह icon दिखने वाले है आपको simply यहां कर गरना है, वापिस यह download पर click करना है यहाँ पर जो भी नाम देना हो नाम दे दिजीएगा, फिर ok करना है करने के बाद फिर इस्टोटी पर जाएगी फिर आपको इसको apply कर देना यहां पर आप एक चीज़ और कर सकते हैं इसमें iqne's के color को भी चेंड कर सकते हैं कि आइकन के pack के साथ साथ आप color दिख्यालर को भी मोडिफाइक कर सकते हैं वो कैसे वो भी मैं आपको बतातोzeigt Content इ vrij पाइनल ही हो चुका है आपको इस पर क्लिक करना है जैसे आपlai करेंगे अपलाई अप्लाय हो जाएगी और जितने भी आप आइकन सब कर दोद दोदिके हैं कि उसकी बात दोस्तों आपको अगार इसका आइकन का कलर चीन्ज करना हो तो वापस आपको ओहीं जाना पड़ेगा गूडलक मौडियूल पे या फिर वो जक्तिन भी मार्क पे यह बढ़ाय पर आपको करना है इसको को चूज कर लेना लाइक देख रहे होंगे सब ग्लू-ब्लू हो गए और यहां पर आप वापिस इसको करेंगे वापिस आप इसका नाम देंगे इसको सेफ करेंगे और जितने भी आइकन्स होंगे सबके कलर आपको डिपरेंट मिलने वाले तो बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसको मडिफाइब कर सकतें अपने आइकन को या बोल सकते हैं अपने Samsung मोबाइल को कस्टमाइज कर सकते हैं ताकि वह अच्छा लुक दिखे आपको अपने साब से आपकर सकते हैं उसको एकिन और पर हो जुगा है जिसके पैक इसके चेंज होने था आइकन चीन्ज हो सब्सक्राइब करें और अगर आपको लगते हैं तो मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तो थेंक्यों दोस्तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब